रोज प्रयोग होने वाले महत्वपूर्ण अंग्रेजी शब्द। एज यानी कि जैसा, ए एस एज यानी कि जैसा, जैसा मैं कहता हूं करो। डू एज आई से, जैसा मैं कहता हूं करो। Do as I say. His, H I S his यानी कि उसका, उसकी, उसके। इस्तेमाल होगा सिर्फ और सिर्फ पुरुष यानी कि मेल मेंबर के लिए। उसका मोबाइल नया है। His mobile is new. उसका मोबाइल नया है। His mobile is new. That, T H A T, that यानी कि कि, यानी कि कि। मैं ये कहना चाहता हूं कि I want to say that, मैं यह कहना चाहता हूं कि I want to say that for यानी के लिए, फॉर यानी के लिए, यह उसके लिए है। This is for him, यह उसके लिए है। This is for him. On इस्तेमाल होता है पर के तौर पर। ऑन यानी कि पर। किताब मेज पर है। The book is on the table. किताब मेज पर है। The book is on the table. With यानी कि साथ, विथ यानी कि साथ। मैं अपने दोस्तों के साथ खेलता हूँ। I play with my friends. मैं अपने दोस्तों के साथ खेलता हूँ। I play with my friends. Be यानी कि हो। बी ई पढ़ते हैं इसको बी, अर्थ इसका होता है हो, जैसे यह हो सकता है। इट कैन बी, यह हो सकता है। It can be. At, A T at, जिसका अर्थ होता है पर। क्या अर्थ होता है? पर। वह घर पर है। He is at home. वह घर पर है। He is at home. One यानी कि एक। वन यानी कि एक। एक cup coffee, one cup of coffee. एक cup coffee, one cup of coffee. Have, H A V E, have यानी कि पास है।
पास है। हैव यानी कि पास है। मेरे पास एक कलम है। I have a pen. मेरे पास एक कलम है। I have a pen. This, T H I S, this, यह। दिस यानी यह। यह रोहन है। This is Rohan. यह रोहन है। This is Rohan. From, F R O M, from यानी कि से। फ्रॉम यानी कि से। वह दिल्ली से आया है। He has come from Delhi. वह दिल्ली से आया है। He has come from Delhi. By, B Y, by यानी कि द्वारा। बाय यानी कि द्वारा। He came by bus. वह बस द्वारा आया। He came by bus. वह बस द्वारा आया। He came by bus. But, B U T, but यानी कि लेकिन। बट यानी कि लेकिन। लेकिन हम पढ़ाई करेंगे। But we will study. लेकिन हम पढ़ाई करेंगे। But we will study. What, W H A T, what, W H A T, what यानी कि क्या। यानी कि क्या। आप क्या कर रहे हैं? What are you doing. आप क्या कर रहे हैं? What are you doing. Will, W I double L, will जिसका अर्थ होता है गा, गे, गी। जैसे मैं यह करूंगा, I will do this. मैं यह करूंगी, I will do this. मैं यह करूंगा, I will do this. कूदा यानी कि jump, J U M P, jump यानी कि कूदा। वह कूद गया, ही जम्प्ड। वह कूद गया, ही जम्प्ड। स्टिक यानी कि छड़ी। स्टिक यानी कि छड़ी। छड़ी को कसकर पकड़ें, होल्ड द स्टिक टाइटली।
छड़ी को कसकर पकड़ें। Hold the stick tightly. Skin यानी कि त्वचा। स्किन यानी कि त्वचा। उसकी गोरी त्वचा है। She has fair skin. उसकी गोरी त्वचा है। She has fair skin. Smile यानी कि मुस्कुराना। स्माइल यानी मुस्कुराना। कृपया मुस्कुराएं। Smile please. कृपया मुस्कुराएं। Smile please. रूट यानी कि जड़। रूट यानी जड़। गाजर खाने योग्य जड़ें हैं। Carrots are edible roots. गाजर खाने योग्य जड़ें हैं। Carrots are edible roots. Meet, M double E T, meet यानी कि मिलना। मीट यानी कि मिलना। क्या हम मिल सकते हैं? Can we meet? क्या हम मिल सकते हैं? Can we meet? Buy, B U Y, buy यानी खरीदना। बी यू आई बाय यानी खरीदना। मैं हर हफ्ते एक कलम खरीदता हूँ। I buy a pen every week. मैं हर हफ्ते एक कलम खरीदता हूँ। I buy a pen every week. Raise यानी कि बढ़ाना। रेज यानी बढ़ाना। अपने हाथ ऊपर करें या अपने हाथ उठाएं, अपने हाथ बढ़ाएं। Raise your hands. Raise your hands. Push यानी धक्का। पुश यानी धक्का। दरवाजे को धक्का दो। Push the door. Door यानी दरवाजा। दरवाजे को धक्का दो। Push the door. Cook यानी पकाना। कुक यानी पकाना। मुझे क्या खाना बनाना चाहिए या मुझे खाने में क्या पकाना चाहिए? What should I cook? What should I cook? मैं खाने में, मुझे खाने में क्या बनाना चाहिए या मुझे खाने में क्या पकाना चाहिए? What should I cook? इसके अलावा कुक शब्द का इस्तेमाल जो है वो रसोइये के लिए भी किया जाता है। होटल्स में और रेस्टोरेंट्स में जो रसोइये होते हैं, जो खाना बनाते हैं, उन्हें कुक कह करके बुलाया जाता है। जैसे कुक को बुलाओ, कॉल द कुक। रसोइये को बुलाओ, कॉल द कुक। कुक शब्द का इस्तेमाल रसोइये को संबोधित करने, मतलब रसोइयों को, रसोइये को डिनोट करने या फिर खाना बनाने की प्रक्रिया को बताने के लिए भी किया जाता है।
राइट। तो उसके बाद है हमारे पास हेल्ड, यानी कि आयोजित। हेल्ड यानी कि आयोजित। इस्तेमाल देखेंगे, यहाँ सभा आयोजित की गई थी। The meeting was held here. यहाँ सभा आयोजित की गई थी। The meeting was held here. किसी चीज का आयोजन होता है तो उसको हेल्ड किया जाता है। आयोजन, आयोजित करना यानी कि हेल्ड अंग्रेजी में इस्तेमाल होता है, H E L D, held इसको पढ़ते हैं। जैसे यहाँ पर सभा आयोजित की गई थी, the meeting was held here, right. याद रहेगी बात। तो चलिए, ये थी आज की क्लास। उम्मीद है समझ में आ गई है आपको क्लास। बहुत आम से शब्द थे जो हमने किए और आपको करनी है इस क्लास की प्रैक्टिस। अगर आपने इस क्लास को पहली बार देखा है, इसका मतलब आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। कमेंट करके मुझे बताइए ये बेसिक शब्दों वाली क्लास आपको कैसी लगती है, ताकि आगे और मैं इसकी क्लासेस लाती रहूं। आप देख रहे थे my English coaching. Stay tune to my English coaching.